कि आज हम बात करेंगे कि जो विर्बैक कंपनी की जो लोरेक्सन क्रीम किस चीज में यूज आती है या किस किस चीज में आप यूज ले सकते आज हम देखेंगे कि जो विर्बैक कंपनी की जो लोरेक्सन क्रीम इसके क्या-क्या यूज यूज है और इसको किस किस चीज में यूज ले सकते हैं फर्स्ट हम इसका इंट्रोडेक्शन देखें ये लोरेक्सन विर्बै कंपनी की लोरेक्सन क्रीम ये इसकी एम आरपी 48 रुपी जिसकी एम आरपी है और अब हम ये देखेंगे कि आप इसको किस किस चीज में उपयोग ले सकते हो देखे इसके उपर लिखा हुआ है कि मक्खी बगाएं कीडे मारें गहाउ सुकाएं जो कि आपने फर्स्ट इंट्रोडेक्शन में आप देख चुके हो और इसके उपर बना हुआ है गाय, भैस, बक्री और वेटनेरियन क्रीम यानि आप इसको जानबर यानि जो गाय, भैस, बक्री, डोग, कैट, कबूतर, या जो पैरट्स या पैरक्रिट्स सभी में आप यूज ले सकते हैं और अब हम यह देखेंगी कि इसके यूजज क्या क्या है यानि इसको कैसे लगाएं और इसकी यूजज क्या क्या है देखिए इसको उपर यह यानि किस किस चीज में काम आती है यह एक तो आप मक्खी यह कई बार देखे होगे कि जो मैगिट्स होते हैं वो एक मक्खी की वज़े से मैगिट वूंड में तपलीब्द हो जाते हैं यानि बदल जाते हैं वो भी कौन से सीजन में देखिए जो अब यह सीजन चल रहा है यानि सिप्टमबर से ओक्टमबर नौवंबर के सम्थिंग यानि जो कि अब यह बारिस का मोसम है देखिए इस मोसम में आप देखोगे कि जो डॉक्स है या जो अपने जो आसपास के जो इस्ट्रेट डॉक्स हैं तो उनका मैटिंग सीजन या मैटिंग टाइम चल रहा होता है तो इस टाइम पे एक तो मैटिंग सीजन और दूसरी बात वर्षा यानि बारिस का भी मोसम च ज़से बहुत सारे डॉक्स उत्य है इस ट्रेट तो उसमें फाइटिंग या लड़ाई हो जाती है तो उसमें दोग के घाव हो जाता है या उसके एक छोटा सा कोई भी एक छोटा गहाव हो जाए तो उसके बात गहाव को दूसरी बात खाव को भी सुकाती है और एक तीसरी बात कि यदि आपके यानि फर्स्ट में आपने लगा दिये क्रीम तो मक्खी मच्छर भी से दूर रहेंगे यानि जब मक्खी मच्छर उस पे बैठेंगे नहीं तो maggot wound वो बनेगा ही नहीं तो इसलिए आप यह क्रीम अपने डौग के उपर यह जो अपने पास में जो या इस्टे डौग है अपने आसपास में तो छोटी सी भी क्रोच या उसके लग गई है तो आप यह क्रीम यूज लीजिए देखे इस क्रीम का हम अब रिव्यू यानि कि इसका कितना अच्छा फाइदा है देखे हम कोई भी वीडियो बनाने से पहले हम उसको पहले खुद यूज लेते हैं फिर बाद में आपके लिए हम वीडियो बनाते हैं यानि किसका कैसा क्या रेजल्ट है तो देखे इसका रेजल्ट नमबर ए है यानि आप फाइव स्टार लेए यानि कोई भी फाइव स्टार में से फाइव स्टार यानि बिल्कूल एक नमबर का इसका रेजल्ट है यह आपको हर क्लीनिक पर हर जो मेडिकल जो वे आपको किसी medical store पर भी मिल जाएगा यानि pharmacy पर भी यह मिल जाएगा अब हम एक यह भी देखेंगे कि यानि आप दिन में इसको कितनी बार लगाए देखिए इसके उपर लिखा हुआ है कि आप दो से तीन बार लगा सकते हैं तो जहां पर घा उब रहा है यह वहां पर लगाना अब आपको यह भी question होगा कि इसको कहा कहा पर नहीं लगाना देखिए पूरी body पर दो जगे नहीं लगाना एक तो आख और नाख पर नहीं लगाना जहां कि सास लेने की जगह हैं वहां पर नहीं लगाना और आखों पर नहीं लगाना बाकि आप अपने dog के या जो straight dog है उस दिखाएंगे कि आपको इसका result भी हम आपको दिखाएंगे और इसको लगाकर भी हम आपको दिखाएंगे देखिए यदि आप हमारे YouTube चैनल पर first time आए हो तो प्लीज आप हमारे YouTube चैनल को subscribe कर लिजे हम dog related, birds related और cat related आपस information share करते हैं देखिए यह हमने जो YouTube चैनल जो हमारे उनके लिए बना रखता है जिससे कि हम उनका free of cost यानि फ्रे में हम उनका इलाज कर सके तो इसलिए प्लीज आप हमारे इस YouTube चैनल को subscribe कर लिजिए और हमारे इस वीडियो को like कर दीजिए और अपने friends को आप जरूर शेयर करें कि देखिए आपका एक share किसी dog की जान बचा सकत है क्योंकि maggots एक ऐसी चीज है कि घाव पर maggots पढ़ने पर वह धीरे धीरे जो घाव के भितर पूरा जो मास होता है वह खाने लग जाते हैं और वह धीरे धीरे डोग इतनी condition बेकार हो जाती है कि वह लांस्त में मर जाता है तो प्लीज आप इस वीडियो को share करें कि जिससे क आपके जो friends हैं उनको भी ये वीडियो पहुंच सके और जो हमारे stay dog है यानि जो हमारे आसपास में यादि आपके आसपास में stay dog हैं उनकी मदद हो सके देखें ये ज्यादा रुपे का कोई इसके MRP ज्यादा रुपीज नहीं है और ये इसका बढ़िया अच्छा रजल्ट हैं तो आप इसको यूद्स जरूर लीजिए में ये धनर प्रिफ़ नहीं हो सके देखें हमार लीजिए सके देखें अच्र का ऩ में गर देखें रज़ भीजिए और रफषमार के ड्स हैं येधीं होाओीं है कि आसओ कह उा जो मैं हमारे शोंम्हमार के ऊंपके इन कि फॉर्वाचिंग मै वीडियो धन्नेवाद यह दि आपका फिर बीवी कोई गोओ संग रह गया हो तो आप हमारे को कमेंट में बता सकते हुं हम आपको 100 पर स्थे शोर हम आपको का कि युज़ को आन्सवर जरूर देंगे थैंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो धन्यवाद कर देंद कर देंद कर दो कि अ हुआ है कर दो